गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि माइक्रो इकोनॉमिक्स के लिए जो हमारा स्ट्रेटजी होगा वो क्या होगा फॉर NTA, UGC NET और JRF के लिए। 2019 दिसंबर के एग्जाम के लिए हमारा स्ट्रेटजी क्या होगा, क्या हम पूरा कोर्स करें या नहीं करें, या कुछ सिलेक्टेड टॉपिक करें जो हमारे लिए उपयोगी होगा आगे वाले एग्जाम में। तो इसके पहले कि मैं आपको स्ट्रेटजी बताऊं, मैं स्ट्रेटजी एंड syllabus साथ साथ आपको बताते चल रहा हूं। सो हम स्टार्ट करते हैं। हमारे पास syllabus आपके बोर्ड पे लिखा हुआ दिख रहा है, अभी मैंने लिखा है, इसको देख लीजिए। जो syllabus है हमारा, उसमें पहला टॉपिक है, उसे हम थ्योरी ऑफ कंज्यूमर बिहेवियर के नाम से जानते हैं। अब देखिए, थ्योरी ऑफ कंज्यूमर बिहेवियर जो है, आपको मैं बता रहा हूं कि पूरे इकोनॉमिक्स का, चाहे वो माइक्रो इकोनॉमिक्स हो या Macro_Economics हो, वेलफेयर इकोनॉमिक्स हो, पब्लिक इकोनॉमिक्स हो, सबका बेस ये बनाता है कंज्यूमर बिहेवियर। तो इस बात को आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ लेना चाहिए कि कंज्यूमर बिहेवियर आपको हैंडी होना चाहिए, यानी कहीं से भी क्वेश्चन आए आपके पास, आप आंसर यूं कर दें। तो इस बात को आपको सबसे पहले ध्यान रखना है। दूसरी चीज आपको यह करना है कि कंज्यूमर बिहेवियर में एक छोटी छोटी चीजें होती हैं, जैसे कि कन्वेक्सिटी, मोनोटोनोसिटी, आपके पास इंडिफरेंस कर्व के स्पेशल जो कर्व जो आपके पास डायग्राम होते हैं, जैसे कि एल शेप, स्ट्रेट लाइन, ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी होती है। इसके बाद आपका टॉपिक आता है theory of production and cost. ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट है एक कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से एंड प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक मैं आपको यहां पे बता दूं कि यदि आपने कंज्यूमर बिहेवियर अच्छी तरीके से पढ़ लिया तो उसमें प्रोड्यूसर बिहेवियर में आपको अलग से मेहनत करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एंड सिर्फ टर्म्स चेंज हुए हैं। For example, budget line consumer behaviour में, प्रोड्यूसर में आपके पास बन जाता है क्या, iso cost. Indifference curve in consumer behaviour, producer behaviour में बन जाता है आइसोक्वांट। ये आपको ध्यान रखना है। तो consumer and producer behaviour almost same है, सिर्फ नाम एंड नोटेशन बदलता है। वहां भी ऑप्टिमाइजेशन सेम है, लैग्रांजियन यूज करते हैं, यहां भी लैग्रांजियन यूज करते हैं हम। तो आपको इस बात को समझना है। दूसरी तीसरी जो चीज आपने देख रहे हैं कि decision under अनसर्टेनिटी यानी डिसीजन मेकिंग अंडर अनसर्टेनिटी, ये अभी तक का जो कि ट्रेंड देखा गया है, अभी तक का लीस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहां से क्वेश्चन रेयरली आते हैं। तो आप, मेरा सजेशन ये है कि चूंकि ये टाइम कंज्यूमिंग भी है, तो आप, मेरा सजेशन है इस टॉपिक को आप छोड़ दीजिए, आप इसको मत कीजिए, ये इस बात को ध्यान रखिए। डेफिनेटली छोड़ दीजिए। ये क्वेश्चन आ भी गया मान लेते हैं, वैसे तो आता नहीं है, ये क्वेश्चन आ भी गया तो उसको हम छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इस टॉपिक पे आप ज़्यादा इंफेसिस ना करें। इसके बाद आपके पास आता है गेम थ्योरी। गेम थ्योरी से हर बार क्वेश्चन आया है और जिस तरीके से भी जो क्वेश्चन आया है मैंने उसको आपके वीडियो में उसी तरीके एग्जैक्टली वैसे ही बेसिक सारी चीजें मैंने बताया है आपको। आगे बढ़ते हैं तो आपके पास market structure, market structure most important topic. इसमें आपके पास आप perfect competition, monopoly, monopolistic, oligopoly, oligopoly में आपके पास आते हैं आपके पास बर्ट्रेंड, स्टेकलबर्ग, कुर्नो, ये बड़े सारे मॉडल्स आ जाते हैं। तो मॉडल यहां से जो क्वेश्चन आता है मॉडल में घुस के क्वेश्चन आता है। फॉर एग्जाम्पल कुर्नो में आपको बता देगा कि आपके पास यदि मार्जिनल कॉस्ट जीरो है और जीरो नहीं होगा तो क्या प्रोडक्शन होगा, प्रॉफिट क्या होगा, प्राइस क्या होगा। ये चीजें आपसे मॉडल में घुस के क्वेश्चन पूछते हैं। आप जैसे आपने देखा होगा कि माइक्रो में जो मोनोपोली है, मोनोपोली से क्वेश्चन हमेशा आता है, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन से क्वेश्चन आता है। तो मेरा मतलब जिस तरीके से मैंने आपको कंज्यूमर बिहेवियर को रेकमेंड किया था, सिमिलरली उस तरीके से आपको प्रोड्यूसर यानी मार्केट स्ट्रक्चर को भी उतना ही स्ट्रांग बना लेना है। ये बिल्कुल डिटेल स्टडी मैंने अपने वीडियो में सारा चीज दिया हुआ है, इस बात को आप लोग समझिए। इसके बाद फैक्टर प्राइसिंग, फैक्टर प्राइसिंग में वही चीज आता है कि आपके पास फैक्टर की क्या, यानी लेबर की क्या कॉस्ट होनी चाहिए, पर आवर कितना कॉस्ट होना चाहिए, एक्सप्लॉयटेशन क्या होता है किस केस में। यानी आप चूंकि फैक्टर मार्केट में मैंने आपको बताया वीडियो में कि क्या होता है, फैक्टर जो प्रोड्यूसर है एक मीडिएटर है, फैक्टर मार्केट से इनपुट खरीदता है एंड उसको प्रोसेस करता है, नहीं प्रोड्यूस करता है। इनपुट का मतलब वो रॉ मटेरियल, पावर, फ्यूल खरीदता है, आपका लेबर भी हायर करता है, अपने आप प्रोसेस करता है, फिर आउटपुट मार्केट में बेचता है। यहां पे कंसेप्ट कुछ अलग अलग चीजें हैं, बट यहां भी ऑप्टिमाइजेशन का सेम कंडीशन है, तो आपको इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना है। बाकी हम आगे बढ़ते हैं। जनरल इक्विलिब्रियम कोई खास टॉपिक नहीं है, बट इसको पढ़ना बहुत जरूरी है क्योंकि इससे पैरेटो एफिशिएंसी और इसी पे बेस्ड आपका वेलफेयर क्राइटेरिया होता है। इसी पे यानी जनरल इक्विलिब्रियम पे बेस पे ही वेलफेयर क्राइटेरिया होता है, sorry efficiency and welfare criteria दोनों जनरल इक्विलिब्रियम में इंक्लूडेड है। तो जनरल इक्विलिब्रियम चैप्टर को आप बढ़िया से पढ़ लीजिए तो आपका efficiency criteria and welfare criteria दोनों आपको हो जाएंगे। जैसे आपको हमने उसमें जनरल इकोनॉमी में आपको पढ़ाया है कि पैरेटो इफिशियंसी क्या होता है, हमने आपको ये भी पढ़ाया है कि पैरेटो इंप्रूवमेंट क्या होता है, एक आदमी का वेलफेयर, एक इंडिविजुअल का वेलफेयर कैसे बढ़ेगा, कैसे घटेगा। तो ये सारी यानी जनरल इक्विलिब्रियम में जो मैंने पढ़ाया है वो आपको एफिशिएंसी एंड वेलफेयर इकोनॉमिक्स दोनों कवर करते हैं। इसके बाद लास्ट टॉपिक है आपका एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन। एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन भी बहुत बढ़िया टॉपिक है और बहुत इजी टॉपिक है और इसे क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन आते ही आते हैं। एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन में क्या होता है बेसिकली, एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन आपसे पूछेगा, एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन की वजह से मार्केट फेल हो जाता है और वो किस किस केस में होता है, रीजन क्या होता है उसका। तो एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन का रीजन यही है कि आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं है, जब इंफॉर्मेशन नहीं होगा तो मार्केट का फेल होना लाजमी है। इसमें मैंने आपको पढ़ाया हुआ है moral hazard and adverse selection, ये दोनों चीजें हमने आपको पढ़ाई हुई है। तो इसको अब थियोरेटिकल चैप्टर है, आप कोई बहुत बड़ा वो नहीं है, आप एक बार मेरा लेक्चर सुनेंगे वो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये है आपका माइक्रो इकोनॉमिक्स के लिए स्ट्रैटेजी आपका क्या होना चाहिए उसके बारे में। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में जब आप माइक्रो शुरू करिएगा तो सॉरी माइक्रो जब शुरू करिएगा तो उसमें भी मैंने इस तरह का एनालिसिस किया है, किससे कितना चैप्टर कितने क्वेश्चंस आते हैं और किस पे ज्यादा वेटेज है, किस पे आपको ज्यादा ध्यान देना चाहिए। तो इस वीडियो में इतना ही, thank you.